Adipurush का trailer देख के तो सीधा सीधा लग रहा है, सच में काम हुआ है movie में। और सात महीने पहले इसका trailer आया था, उसके बाद जो हेट मिली थी movie के डायरेक्टर om raut और हमारे प्रभु राम के रोल में prabhas को, उसके बाद movie को डिले किया गया कुछ और पैसे डाल के movie को बेहतर बनाने के लिए। teaser जब आई थी तब तक movie की शूटिंग और ज्यादातर काम दोनों ही हो चुके थे, तो इंप्रूवमेंट्स करना उतना आसान नहीं था। लेकिन इससे पहले सोनिक एक ऐसी movie थी जिसके teaser को हेट मिलने के बाद भी उसकी वीएफएक्स इतनी अपग्रेड हुई कि सोनिक अब टॉप चार्ट्स में है। लेकिन adipurush movie का मेन स्टोरी लाइन ramayan के ऊपर है और ramayan की स्टोरी को दिखाने में ज्यादातर शूटिंग जंगल में ही निपट जाता, लेकिन इसके डायरेक्टर ने सोचा इंडोर शूटिंग करके सब वीएफएक्स में संभाल लेंगे। अब movie का बजट 500 करोड़ है, लेकिन teaser आने के बाद सब कंफ्यूज हो गए, ये लाइव एक्शन है या फिर एनिमेशन। बट सच बोलूं तो मुझे उम्मीद थी नहीं movie से, बट आज जब इसका पहला trailer मैंने देखा तो मैं सोच रहा था ये सब इंप्रूवमेंट्स पॉसिबल थे, देन teaser डालने से पहले ही इंप्रूव कर लेते। वैसे घटिया वीएफएक्स की वजह से ही इस movie को इतना ज्यादा एक्सपोजर मिला कि इंडिया का बच्चा बच्चा आज इस movie के बारे में जानता है। वैसे trailer की बात की जाए तो trailer में अच्छी चीजें जो मुझे लगी वो पहले पॉइंट आउट कर लेते हैं कि बीजीएम तबाही थी। हर एक शॉट में बीजीएम सुनने मिला और हर वक्त बीजीएम इरिटेटिंग भी लग सकता है, बट जो सूदिंग साउंड सुनने मिला, सच बोलूं तो trailer की जान थी बीजीएम। उसके बाद सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने मिला कलर ग्रेडिंग में। अब colour grading and VFX CGI दोनों अलग चीजें हैं, बट कलर ग्रेडिंग में movie वाले खेल गए। सैचुरेशन जो हाई था, वाइब्रेंट कलर्स को थोड़ा मैनेज करते ही वो कार्टूनिश वाइब अब नहीं आ रहा। तो सबसे बढ़िया काम मुझे बीजीएम के बाद कलर ग्रेडिंग लगा। और श्री राम के जो डायलॉग्स trailer में सुनने मिले, या फिर शायद पूरी movie में अगर ऐसे डायलॉग्स रहने वाले हैं, देन कम से कम prabhas को हेट नहीं मिलने वाला, क्योंकि डायलॉग्स क्रिंज फील नहीं होते। और hindi में prabhas की वॉइस को डब किया है शरद केलकर सर ने, तो उनके आवाज में जो वजन है उससे हर एक डायलॉग लैंड करता है। और सीता माँ में kriti sanon का रोल हमें ज्यादा देखने नहीं मिला, लेकिन प्रॉमिसिंग लग रहा है। अब रावण के रोल में सैफ अली खान को पिछले teaser में उनके हेयर स्टाइल को लेके ट्रॉल होना पड़ा था, लेकिन इस वाले trailer में दो सीन रावण के देखने मिले, उनमें काफी अच्छे लग रहे हैं सैफ। अब सेकंड trailer में अगर उनके कैरेक्टर को एक्सप्लोर किया गया तो और जानकारी मिलेगी। बट मुद्दे पे आते हैं वीएफएक्स एंड सीजीआई पहले से बहुत इंप्रूव हुआ है, लेकिन इस trailer में वीएफएक्स वाले जितने भी सीन थे उनमें अभी भी दिख जाएगा कि movie उन सब सीन्स में लैक कर रही है। अब कुछ सीन्स में prabhas की बॉडी भी सीजीआई लग रही है और उनके बाइसेप्स अनइवन दिख रहे हैं, और इस बार उनका पूरा बॉडी दिखाई नहीं दिया, तो सीजीआई से जो सिक्स पैक्स बनाए गए थे उनको कपड़ों से ढक दिया गया। तो ये एक अच्छा चॉइस था। अब वीएफएक्स और सीजीआई में आगे क्या इंप्रूव कर पाएंगे adipurush की टीम वो देखना होगा। बट एक एनिमेशन movie से जो लाइव एक्शन movie adipurush की टीम एंड om raut ने दिखाया है उसके लिए एक थम्स अप तो मिलना चाहिए, क्योंकि एक लॉस्ट कॉस्ट के ऊपर और ज्यादा पैसे लगा के उसे बचाने की कोशिश कर रहे थे सब, बट चांसेस थे ऑडियंस का गंदा रिस्पॉन्स मिलेगा। लेकिन here we are, trailer वाकई में अच्छी है और जो टॉपिक om raut ने चूज किया है जिससे हजार करोड़ तो पक्का है। अब नॉर्मल बॉलीवुड movie जैसे इसे हेट भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि साउथ इंडस्ट्री के एक्टर्स भी इस movie में शामिल है। तो शायद इस 16 जून फ्लैश को अच्छा खासा टक्कर दे पाए prabhas की adipurush। मेरे तो फिंगर्स क्रॉस्ड है। वैसे आपको कैसा लगा trailer, comments में जरूर अपना ओपिनियन बताना, और ऐसे ही पॉप कल्चर रिलेटेड टॉपिक पे अपडेटेड रहना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो को लाइक भी कर देना। And me signing off, you just watch Show Define.